नमस्कार मेरे प्यारे साथियो क्रेक परिक्षा में आप सभी का हाड़ी स्वागत है मेरे प्यारे साथियो मैं हूँ अमित आज लेकर आया हूँ 5 सितंबर फर्स सिप्ट का RRC गुरूब डी के टोटल हूब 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 क्विस्टन फर्स हम चलते हैं प्रशन की तरफ हमारा जो पहला प्रशन है वो है कि अंडमान द्वीपसमू के सुसुप्त ज्वाला मुखी का क्या नाम है फर्स हम आपको अंडमान द्वीपसमू के जितने भी ज्वाला मुखी है पहले उसको बता देते हैं हम बता दें आपको कि भारत में जो जो जोला मुखी है वह कौन कौन से है तो वह है पहला कि पहला जो है और जो है वह अन्डमान पूर्व में इस्थित है और जो दूसरा है और क्रोक्णडम glom मुखी वो अंडमान निकोबार्दीव समु के उत्तर अंडमान के पूर्व में है वो राजधानी पोर्ट ब्लेयर से 140 km उत्तर पूर्व में है हम आपको बता देते हैं इस खास बात ये करीब से सक्रिय हो गया है जो फ्रेंट चलते हैं अगले प्रशन की तरफ हमारा जो अगला प्रशन है वो ये है कि सुरी के प्रकास में उपस्तित जो अल्ट्रा वाइलेट किरण है उसमें से कौन सा रोग उत्पन होता है तो हम पहले आपको पता देते हैं कि जो sunlight होती है, sunlight से क्या होती है, sunlight अर्थ पे आती है, अर्थ पे क्या होता है, कि अर्थ इसको अवसोसित करता है, फिर इसको reflect करता है, कुछ अवसोसित करता है, तो जब reflect करता है, तो क्या होता है, उपर एक हमारी layer होती है, वो ozone layer होती है, ozone layer यह जो हमारा अर्थ है वो और विमारी होते हैं हम आपको बता देते हैं सुरज की UV जो किरड़ होते हैं अत्यधिक संपर्क में आने के वज़े से तविमारी होते हैं थे ते जो गर्मर्ण कोा क्यों Beiva अगर सरीर इसी च्छती को सह नहीं पाती है तो ये जो खराब को सिकाए होती है वो असमान रूप से बढ़ने लगती है और जिसका कारण हो जाता है कि वो कैंसर बन जाता है स्कीन कैंसर बन जाता है तो फ्रेंडस हम चलते हैं अगले प्रशन की तरफ हमारा जोगला प्रशन है वो यह है कि 2 cm उचाई की एक वस्तु आवतल दर्पड के यानि कि यह क्या है यह आपका आवतल दर्पड है यह आपका क्या है आवतल धर्पड है फ्रेंट्स हम आपको बता देते हैं कहा रहा है कि 2 cm उचाई की एक वस्तू कहां रखे अवतल दरपड के 20 cm की दूरी पर रखे गए माल लिजे यहां पर यहां से यहां तक 20 cm है और यहां पर रखा गया है एक image जिसकी height है 2 cm जिसकी height है 2 cm फ्रेंट्स कह रहा है कि उसका प्रतिवीम उल्टा प्रतिवीम बन रहा है वास्तविक बन रहा है और उल्टा प्रतिवीम बन रहा है जो कि दरपड से 40 cm की दूरी पर है 40 cm की दूरी पर है यानि कि और यहां पर दूरी पर यानि कि यहां से 40 cm की दूरी पर दरपड से सो फ्रेंट इसी को हम क्या देखते हैं कि अब क्या होगा कि देखे जो हमारा यू होता है यू ये दरपड से बाइं और की तरफ है इसलिए माइनस में हो जाएगा कितना है 20 cm है अब फिर अगर वी कर रहा है कि वास्तवी करूल्टा बन रहा है इसका मतलब जो वी हो जाएगा ये क्या हो जाएगा माइनस 40 cm दूरी है कहां से अवतल दरपड से तो अब इसका आवर्धन निकाला है दोनों माइनस में रहेगा क्योंकि बाइं तरफ है दरपड के अब फ्रेंट हम बता देते हैं मेगनिफाइंग का जो फार्मूला होता है और अब यहां पर हम बता देत हैं m is equal to क्या हो जाएगा यहां पर हो जाएगा माइनस 40 अपान माइनस 20 toो कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा इसका अंसर कितना हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा आपका 2 हो जाएगा तो so friends हम चलते हैं अगले प्रस्ण की तरफ हमारा जो अगला प्रस्ण है वो यह है कि निमनली खित में से यानि क्या कर रहा है कि निमनली खित में से किस योगीक में कार्बन की संख्या जादा है फ्रेंट्स हम आपको बता दे ये मिथेन होती है मिथेन का जो फार्मूला होता है CH4 होता है और जो ब्यूटेन होता है उसका होता है C4H10 होता है और आक्टेन होता है ओ होता है C8H आपका 16 होता है और देखेंगे propane का C3H8 होता है तो friends आप इसमें देखेंगे तो इसमें क्या होगा कि यानी कि इसमें आपका एक carbon इसमें चार carbon इसमें जो है आठ carbon इसमें जो है 3 carbon इसमें चारों योगिक में जो 8 वाला यानि आटेन है उसमें कारवन के संख्या जाएदा है हमारा जो correct answer हो जाएगा हम चलते हैं अगले question की तरफ हमारा जो अगला question है वो ये है कि new land अक्स्टक नियम क्या है तो new land ने क्या कहा था कि उस समय क्या कहा था कि इन्होंने तत्तो के यानि कि इनको जो भी element था उनको परमाडू भार के बढ़ते क्रम में इन्होंने ब्यवस्थित किया था फिर क्या किया था ये बोले थे कि जो आठवे तत्तो की गुण है आठवे तत्तो की property है वो कहा रहेगी समान रहेगी यानि कि जैसे संगीत में होता है सारे गामा पाधा नी यानि कि नी के बाद फिर वही सारे गामा पाधा बोला जाएगा यानि कि सारे गामा पाधा नी ये साथ तक हो जाएगा फिर कहां से सुरू हो जाएगा फिर सा से सुरू हो जाएगा तो उसी के बाद कर रहा है इसी लिए कर रहा है कि ये आठ यानि कि फिर जो अठमा तत्व आएगा उसका गुड सेम हो जाएगा इसलिए ये अस्टक नियम कहा गया है हम आपको बता दें फ्रेंड्स जो उस समय निव लेंड के समय क्या था टोटल 56 तत्व को खोजा गया था उनको परमाण भार यानि अटामिक वेट के एकार्डी यान केल्सियम है तो देखें यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ फिर अठमा तत्व क्या है क्लोरीन है क्या है अठमा तत्व क्लोरीन है यानि कि फ्लोरीन और क्लोरीन का जो अठमा तत्व है यानि फ्लोरीन से सुरू होगा तो अठमा तत्व क्लोरीन होगा तो उसकी इन को किसने प्रतिपादित किया था देखें सो फ्रेंट्स हम आपको बता दें जो ग्रेगर मिंडल थें ग्रेगर मिंडल ने क्या किया था कि दो विपरीत लक्षण वाले यानि जैसे कि नर हो गया और मादा हो गया उनके बीच यानि एक मेल और एक फिमेल गैमिट दोनों के बी करेक्टर कहेंगे यानि कि प्रभावी लक्षण क्योंकि वो प्रभावी हुआ और जो नहीं दिखाई दिया उसे रिसेशिव लक्षण यानि कि अप्रभावी लक्षण या सुसुपत लक्षण कहेंगे जैसे कि अगर हम मालीजे एक्जांपल लेते हैं एक लाल रंग का फू उसके जो gamit होते हैं, वो आपके dominance character के है, यानि कि प्रभावी लगछड के हैं, और जो सप्षेद वाले हैं, वो recessive यानि कि आप प्रभावी यानि कि सुप्त character के है, प्रसन की तरह हमारा जो अगला प्रसन है वो ये है कि लोक नीयोजन के भिसय में आवसर की समान्त की सनुख्षेद में है देखे समानता जो है राजिक्वल्टी आपका पूरा 14 से लेकर 18 है यानि कि 14 से लेकर 18 तक आपका समानता का अधिकर दिया गया है उसमें मैं एक ट्रिक बताया हूँ उस ट्रिक से आप याद कर सकते हैं विधी जाती सब एक समाना चूत उपाधि अन्ताना चूत अचूत उपाधि अंताना देखें यहाँ पर क्या है कि विधी जाती सब एक समाना चूत अचूत उपाधि अंताना यानि कि कितने आर्टिकल हैं पांच आर्टिकल हैं तो विधी यानि कि विधी के अनुसार सबको समानता मिलेगी अब यह हो गया चौदर अब पंदरह तो जाती लिंग अधार अस्थान किसी के अधार पर किसी को भेदभाव नहीं किया जाएगा समानता यानि कि वही लोक नियोजन के बिसे में सभी को समान आउसर मिलेगी और चूत अचूत अंताना मतलब कि अर्डिकल नंबर जो 18-17 है उसमें चूवा चूत का अंत कर दिया ग और यह सब जैसे है और विन्नात को नाइठ हुट की उपादी मिली थी इन सभी को पूरी तरीके से खतम कर दिया गया कि उसके बाद अब किसी को कोई उपादी नहीं मिलेगी हम चलते हैं अगले प्रस्ण की तरफ हमारा जो अगला प्रस्ण है हो यह है कि उडान योजना कब से शुरूगी गई जो हमारा correct answer हो जाएगा आपका 21 October 2016 आनि कि आपसा नमबर जो 3 है वो correct हो जाएगा आपसा नमबर जो 3 है वो correct हो जाएगा 11 October 2016 जो जलते हैं अगले प्रस्न की तरह हमारा जो गला प्रस्न है वो ये है कि मानव सरीर में initiation की प्रक्रिया कहा होती है इसका मतलब क्या है कि फिलोपियन ट्यूब यानि इसी को ही बोलते हैं फिलोपियन ट्यूब आप लोग देखे होंगे इस तरीके से इस तरीके से आप लोग देखे होंगे तो इस तरीके से देखे होंगे तो यही है आपका फिलोपियन ट्यूब यहां पर क्या होता है एग होता है यहां पर एग होता है और यह जो होता है फेलोपियन ट्यूप में शुरू हो जाती है तो कहां हो जाती है फेलोपियन ट्यूप में शुरू हो जाती है तो कहां हो जाती है फेलोपियन ट्यूप में शुरू हो जाती है फेलोपियन ट्यूप म आप का हम बता देते हैं कि मतलब कि जो ड्र ढोबरायनर जीव थे तो वो 3 तरफचों को लेकर 2 बनाया था उन्हों इसे कहा था इन्हों ने ये कहा था कि जितने भी मतलब कि जो जिसे पहले हम क्या करेंगे आरोही क्रम में यानि कि उनके द्रब्यमान को उनके अटामिक मास को आरोही क्रम में हम पहले लिख देंगे आरोही क्रम में लिखने के बाद क्या होगा जो बीच वाला इसमें जैसे कि मान लिजे ये है पहला lithium हो गया जिसे एक जांपर ले लेते हैं पहला lithium हो गया फिर उसके बाद आपका potassium हो गया और फिर यहां पर आपका sodium हो गया तो देखिए यहां पर कहा रहा है कि यह जो बीच वाले का जो द्रभ्यमान है वो किनारे वाले दो तत्व के परमाडू भार के आउसत के बराबर ही इस बीच वाले का द्रभ्यमान होगा यानि कि नो न क्या कहा था सबसे पहले द्रभ्यमान के आउरा ही क्रम में रख दिया औ current दिया है दो इंपियर दिया है दो इंपियर दिया है और resistance जो दिया है यानि की परतिरोद दिया है वो 10 ohm दिया है और यहां पर time जो है दिया है कितना one second दिया है so friends अब इसमें heat कितना produce होगा एक second में वो आपको बताना है तो हम जानते है formula h is equal to i square rt i square rt यह question बहुत ही बार पुछ रहा है हर shift में लगबग पुछ रहा है तो i कितना है 2 square r कितना है आपका 10 है और t1 है तो दो दुनी चार तहां में 40 यानि जो heat आएगा वो कितना आएगा 40 joule आएगा correct आए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए subscribe कीजिए बेल आइकन को दबाना ना भूलीगा किक्वी बेल आइकन दबाने से आपको पास नोटिफिकेशन बहुत जल्दी पहुच जाएगा और उससे आप benefits CL हो जाएंगे so friends मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जैहन